नमस्कार, मैं सलोनी सरीन और आप देख रहे हैं तारीख, जिसमें हम बात करते हैं आज के दिन देश और दुनिया में घटी कुछ घटनाओं के बारे में। तो चलिए एक नजर डालते हैं आज यानी 9 नवंबर को घटी घटनाओं के बारे में। 9 नवंबर की तारीख इतिहास में उत्तराखंड के स्थापना दिवस के तौर पर दर्ज है। दरअसल अलग उत्तराखंड की मांग को लेकर कई सालों तक चले आंदोलन के बाद आखिरकार 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड को सत्ताईसवें राज्य के रूप में भारत गणराज्य में शामिल किया गया। आपको बता दें कि साल 2000 से लेकर साल 2006 तक इसे उत्तरांचल के नाम से जाना जाता था, लेकिन जनवरी 2007 में स्थानीय लोगों की भावनाओं का सम्मान करते हुए इसका आधिकारिक नाम बदलकर उत्तराखंड रख दिया गया। उत्तर प्रदेश का हिस्सा रहे उत्तराखंड की सीमाएँ उत्तर में तिब्बत और पूर्व में नेपाल से लगी हैं। पश्चिम में हिमाचल प्रदेश और दक्षिण में उत्तर प्रदेश इसकी सीमा से लगे राज्य हैं। हिंदी और संस्कृत में उत्तराखंड का मतलब उत्तरी क्षेत्र या भाग होता है। उत्तराखंड को देवभूमि के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि कई प्राचीन धार्मिक स्थलों के साथ ही साथ ये राज्य हिंदू धर्म में सबसे पवित्र माने जाने वाली देश की सबसे बड़ी नदियों गंगा और यमुना का उद्गम स्थल है। इस घटना के अलावा भी और कई घटनाएँ हैं जो इस तारीख में काफी अहम है। आइए उन पर भी एक नजर डालते हैं। 9 नवंबर उन्नीस सौ उनचास भारतीय प्रादेशिक सेना का गठन। ब्रिटिश हुक्मरान ने 1920 में इंडियन टेरिटोरियल एक्ट के आधार पर इस सेना के गठन का रास्ता साफ किया था। 9 नवंबर उन्नीस सैफुद्दीन किचलू का निधन। प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी किचलू पहले भारतीय थे जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय शांति के लिए लेनिन अवार्ड से सम्मानित किया गया। 9 नवंबर 1970 मुंबई के भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र में यूरेनियम 233 का उत्पादन। 9 नवंबर 2004 अफगानिस्तान के इतिहास में पहली बार लोगों ने अपनी पसंद का राष्ट्रपति चुनने के लिए मतदान में हिस्सा लिया और चुनाव में हामिद करजई विजय रहे। 9 नवंबर 2012 तालिबान के आतंकियों ने पाकिस्तान में लड़कियों की शिक्षा की हिमायत करने वाली 15 बरस की मुखर वक्ता मलाला यूसुफजई को सिर पर गोली मारी। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। ऐसी और वीडियोस के लिए आप जुड़े रहे मेरे साथ और देखते रहिए Sunnice News. साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।